दोस्तों नमस्कार, आपके क्षेत्र में इस फल को क्या बोला जाता है? क्योंकि जहां मैं हूं यहां इसको अमरूद नहीं बोला जाता, यहां इसको बोला जाता है जामफल। तो आज मैं आपको जामफल की खेती के बारे में जानकारी दूंगा। मेरे पीछे पूरा बगीचा आप देख सकते हैं, ये पूरा जामफल का बगीचा है। नॉर्मल लैंग्वेज में बात करूं तो ये अमरूद का बगीचा है, ये अमरूद मेरे हाथ में है। तो आज इस अमरूद की खेती के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि किसान भाई ने कैसे इसका चयन किया। ये जो क्षेत्र है दोस्तों, ये एमपी का उज्जैन क्षेत्र है। तो यहाँ इसकी खेती किसान भाई कर रहे हैं, किस तरीके से कर रहे हैं, क्या कुछ बेनिफिट इसके साथ में उन्हें मिले, प्रॉफिट कितना है, एक किसान क्या इसकी तरफ जा सकता है, उसको फायदा क्या मिलेगा, सावधानियां क्या रखनी पड़ेंगी, इसकी स्टार्टिंग किस तरीके से कर सकता है, सारा कुछ जानने की कोशिश करेंगे दोस्तों। सबसे पहले मैं आपका एक छोटा सा परिचय किसान भाई के साथ कराऊंगा। नमस्कार सर, मैंने देखा है मेरे क्षेत्र में या ज़्यादातर क्षेत्र में इसको अमरूद बोला जाता है, आपके यहाँ क्या बोला जाता है?
नमस्कार जी। हमारे इधर इसको जामफल बोलते हैं।
जामफल बोलते हैं।
नमस्कार सर, मेरा नाम बालमुकुंद पाटीदार है।
जी।
मैं उज्जैन डिस्ट्रिक्ट के खाचरोद तहसील के गांव कनवास में रहता हूं और यहाँ हम खेती किसानी का काम करते हैं,
जी। जी, अपना जो स्टेट है वो आपका एमपी है।
मध्य प्रदेश से।
जी, तो सर जैसा बात हम कर रहे हैं इस जामफल की यानी कि अमरूद की खेती की, तो इसकी स्टार्टिंग किस तरीके से हुई, कैसे आपने इसकी स्टार्टिंग की?
जी सर।
क्योंकि ज़्यादातर अमूमन किसान क्या है कि वो अपनी नॉर्मल ही खेती करते हैं, तो आपके दिमाग में आइडिया कहाँ से निकल करके आया?
जी सर, हमारे दिमाग में आइडिया ऐसे आया कि जब 2002 में पानी नहीं गिरा, बहुत मतलब बरसात नहीं हुई, तो बरसात नहीं हुई तो ऐसे समय में जिन लोगों के पास में बगीचे थे उन्होंने ड्रिप इरिगेशन लगा रखा था, तो उनको प्रॉफिट हुआ और हमारी फसल हुई नहीं।
जी। जी,
तो हमको लगा फसल ही हम कोई फसल कर ही नहीं पाए हम।
मतलब आपकी तो फसल ही बर्बाद हो गई पूरी, हुई नहीं, वो लगा ही नहीं पाया आप।
और जिनके पास बगीचे थे वो ड्रिप इरिगेशन से काम कर रहे थे, उन्होंने अपनी कुछ हिस्से में उन्होंने अपनी फसल की कुछ कमाई करी। तो हमको भी ऐसा एहसास हुआ कि नहीं, हमारे पास में भी एक हिस्सा ऐसा होना चाहिए जिसमें हम अगर ऐसी परिस्थितियाँ आ जाए कि किसी साल पानी गिर जाए या किसी साल ज़्यादा पानी गिर जाए या ओले गिर जाए या कुछ भी हो जाए, तो ऐसी स्थिति में हमारे पास में कुछ थोड़ा बहुत बैकअप रहे। तो इसलिए हमने हमारे एक हिस्से में हमने अमरूद की खेती कर ली। और अमरूद ही इसलिए सुना, पहले हमने अनार का भी सोचा था, हमने अंगूर का भी किया, लेकिन अमरूद ही हमको सबसे ज़्यादा सूटेबल लगा।
जी,
और इसमें मेहनत बहुत कम है, इसमें लागत बहुत कम है और इसका उत्पादन अच्छा है और इसकी इनकम है वो भी ज़्यादा अच्छी है।
मैं प्रॉफिट है वो भी वो भी अच्छा है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि जैसे एक नॉर्मल किसान है वो उससे हट करके कुछ करना चाहता है खेती में ही, तो वो इसकी तरफ आसानी से जा सकता है, क्योंकि ये कोई रॉकेट रॉकेट साइंस नहीं है कि किसान को समझने में बहुत ज़्यादा लगे।
जी जी, उनको जाना भी चाहिए। हाँ, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है।
जी।
आप सिंपल से किसी भी अच्छी नर्सरी से लेके पौधे ले लो, एल फोर्टी नाइन इसकी वैरायटी का नाम है, ये पौधे ले लो और सिंपल अपने दस बाय बारह की इसकी दूरी पे लगा ले और ड्रिप वगैरह लगा के और इसकी शुरुआत कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
इसके लिए गवर्नमेंट बाकायदा इसमें अनुदान देती है और ब्याज में सब्सिडी देती है, लोन भी प्रोवाइड करती है, तो उसका भी हम लाभ ले सकते हैं।
जी।
और कोई रॉकेट साइंस नहीं, बड़ी आसानी से आप इनको लगा सकते हैं। दो तीन साल जब तक इसमें पौधे में फल नहीं आता है तब तक इसके बीच में दूसरी खेती कर सकते हैं। और जब ये फल देना स्टार्ट कर देता है, ये जैसे पूरा आसपास में दोनों तरफ से मिल जाता है, तो फिर हम इसी की खेती से अपना उत्पादन ले सकते हैं।
बिल्कुल। जी सर, आपने एक पॉइंट कहा है यहाँ पर कि यहाँ बरसात नहीं हुई, एक वो वाला पॉइंट निकल करके आया था। तो यहाँ सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जो पानी है वो लगभग कितने फीट पर है यहाँ पर?
हमारे यहाँ सर पानी का अलग अलग एरिया, जैसे हमारे गांव का ही अगर एरिया की बात करें तो अस्सी सौ फीट पे भी पानी आ जाता है और ढाई सौ साढ़े तीन सौ फीट पे भी पानी आ जाता है।
जी। यानी कि पानी जो है वो ज़्यादा गहराई पर है, तो कम मात्रा में यूज़ किया जाता है फिर क्षेत्र में, वो खेती के लिए भी कम मात्रा में मिलता होगा।
ज़्यादा गहराई में है। हाँ, कम मात्रा, सीमित मात्रा में ही मिलता है हमको, सीमित मात्रा, हाँ जी, बरसात के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंसी है हम सब लोग।
डिपेंडेंसी बरसात के ऊपर, डिपेंडेंसी बरसात के ऊपर ज़्यादा रहती है। जी जी जी। तो जैसे आपने स्विच किया अमरूद की खेती के ऊपर, शुरुआत में कठिनाइयाँ क्या आई, स्टार्टिंग किस तरीके से हुई?
सर हमको शुरुआत में केवल एक ही कठिनाई आई कि हमको डर लगा कि हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे।
जी। जी।
उसके बाद में हमको किसी प्रकार की कोई कठिनाई नहीं आई, हम बड़ी आसानी से इसको कर गए और कोई प्रॉब्लम नहीं आई। हमने कटिंग का भी सोचा कि हम कैसे कटिंग करेंगे, कहाँ से कटिंग करेंगे, लेकिन धीरे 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 हमको खुद को पता चल गया और हमने इसकी कटिंग भी स्टार्ट कर दी। लोगों से पूछा, बातचीत करी, तो कोई कोई रॉकेट साइंस नहीं, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। कोई तरह।
तो अपनी इस बागवानी की खेती को, अमरूद की खेती को या जामफल की खेती को लगभग कितना समय हो चुका आपको करते हुए?
सर हमारे ये पौधे कम से कम सात सात आठ आठ साल के हो गए हैं।
आठ आठ साल के हो गए।
हाँ
तो जैसे आपने स्टार्टिंग की थी, तो जैसे वैरायटी आप बता रहे हो एल फोर्टी नाइन ये वैरायटी है, तो आपने इसके पौधे किस तरीके से लिए या इस वैरायटी का चयन कैसे किया, क्योंकि वो भी एक बड़ा सिरदर्दी वाला काम हो जाता है।
जी। जी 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 हाँ, उस समय जब हमने ये पौधे लगाए थे उस समय जो दूसरी अभी नई वैरायटी चल रही है, जैसे पिंक ताइवान है या वो जो बड़े जाम आते हैं, हाँ पूरे पैकिंग के साथ में आते हैं, वो वाली वेराइटियाँ थी नहीं उस समय।
बड़े जाम आते हैं, मैंने देखा है वो पैकिंग के साथ आते हैं पूरे। जी। जी।
तो उस समय जो सबसे अच्छी वैरायटी जो आसपास पे पूछने में हमको लगा था कि एल फोर्टी नाइन है, तो हमने एल फोर्टी नाइन ले ली और उसको ही हमने लगा लिया। वास्तव में बहुत अच्छी सिद्ध हुई, बहुत कम मेहनत में बड़ी आसानी से इसकी खेती हो जाती है। और उसके बाद में पिंक ताइवान वगैरह भी आते हैं तो उनमें मेहनत भी बहुत है, उत्पादन भी है, पैसा भी है, लेकिन मेहनत बहुत ज़्यादा है उनमें।
जब किसान इसकी खेती करना स्टार्ट कर ली कर लेता है मान लीजिए, तो लगभग जो पौधा है वो कितने टाइम के अंदर तैयार हो जाता है, यानी कि फल देने योग्य वो कब तक हो जाता है, कब वो फ्रूटिंग स्टार्ट कर देता है, यानी कि आय जो है वो कब से स्टार्ट हो जाती है किसान की?
सर ये सर ये तीन साल के बाद में इसकी आय स्टार्ट हो जाती है।
जी।
तीन साल के बाद में जब हम पौधा लगाते हैं तो तीन से चार साल बाद इसकी इनकम स्टार्ट हो जाती है। और अभी तो कुछ पौधे ऐसे आ गए हैं कि और जल्दी भी हो जाती है, एक साल में भी हो जाती है, छः महीने में भी हो जाती है, ऐसे भी कुछ वेराइटियाँ आ गई हैं, हाइब्रिड वैरायटी आ गई हैं।
अच्छा। जो एक तरीके से हाइब्रिड वैरायटीज़ हैं या फॉरेन वैरायटीज़ हैं, उनके अंदर जल्दी फ्रूटिंग हो जाती है।
हाँ तो वो हाँ तो उनमें बहुत जल्दी हो जाती है, तो हमको वो भी चयन कर सकते चयन कर सकते हैं कर सकते
हाइब्रिड वैरायटी का भी चयन किसान कर सकता है। जी। मिट्टी की बात मैं कर लेता हूँ, तो अपने यहाँ मैंने देखा है एमपी की जो मिट्टी है वो कहीं पर बहुत ज़्यादा पथरीली भी है, हार्ड है, नॉर्मल भी है, तो अपने यहाँ की मिट्टी किस तरीके की है?
हाँ। हम्म। सर हमारे एमपी में भारत की तमाम प्रकार की मिट्टियाँ मिल जाती है।
और हमारा जो एरिया है, स्पेशली ये जो रतलाम के पास में उज्जैन ज़िले का जो एरिया है, ये मालवा क्षेत्र कहलाता है।
जी। जी।
और हमारी जो माटी है ये मालवा माटी है।
जी।
ये सबसे उपजाऊ माटी मानी जाती है, सबसे उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है यहाँ की। ये काली मिट्टी है, गहरी काली मिट्टी है।
जी।
और आप जामफल का बगीचा किसी भी प्रकार की मिट्टी में कर सकते हैं।
जी, यानी कि हर तरीके की
आप ये ऐसा नहीं है कि आप एमपी में अच्छी मिट्टी है तो आप एमपी में ही करेंगे। आप कहीं पर भी जो आपके पास में अगर रेतीली मिट्टी हुई तो उसमें भी कर सकते हैं, पथरीली मिट्टी हुई जो लाल वाली होती है उसमें भी कर सकते हैं।
रेतीली भी मिट्टी है या दोमट भी है। जी।
सभी प्रकार की उसमें जाम की खेती कर सकते हैं।
मिट्टी में कर सकते जी सर, मैं अगर बात करूंगा इसकी, जैसे मैं इसकी चौड़ाई ये देख रहा हूँ, तो लगभग इसकी चौड़ाई या दूरी पौधे से पौधे की वो कितनी रखी जाती है?
हाँ सर, हमने ये जो दूरी रखी है, जो का एक कतार के अंदर प्लांट से प्लांट की दूरी है, ये हमने 10 फीट के आसपास रखी है।
जी, प्लांट से जी। जी।
और जो ये कतार से कतार की दूरी रखी है, ये हमने कम से कम 12 फीट की रखी है।
जी।
ये इसलिए कि जब पौधे बड़े हो जाते तो उनको फैलने के लिए भी जगह चाहिए, रोशनी आने के लिए भी जगह चाहिए, और जब पौधे बड़े नहीं होते तो उसके बीच में हम खेती भी कर सकते हैं।
बिल्कुल। सर मैं ये कह लूँ, जैसे किसान इसकी स्टार्टिंग करता है तो क्या इसके साथ में वो किसी और फसल को भी इसकी रो के बीच में डाल सकता है, लगा सकता है?
हाँ, स्टार्टिंग में लगा सकते हैं, 2-3 साल के लिए लगा सकते हैं।
जी।
और फिर 2-3 साल के बाद में, 3-4 साल के बाद में जब ये बड़ी हो जाती है तो फिर उसके बाद में लगाना दिक्कत होती है।
जी। जी।
उसके बाद भी हमने एक साल में क्या किया था कि हमने सफ़ेद कद्दू आते हैं ना, सफ़ेद कद्दू के हमने इसमें बीच में बीच में पौधे लगा दिए थे, तो उसका भी हम अच्छा उत्पादन ले पाए थे।
जी। जी। उसका भी अच्छा उत्पादन, यानी कि स्टार्टिंग में जैसे किसान को आय भी नहीं हो रही इससे, बागवानी उसने स्टार्ट कर दी, तो वो बीच में सहफसली कर सकता है।
जी।
तो अपना जो बगीचा है लगभग इसका क्षेत्रफल कितना है?
हमारा ये बगीचा लगभग लगभग एक एकड़ का है।
एक एकड़ का बगीचा है। तो स्टार्टिंग में लगभग कितने पौधे आपने इसके अंदर डाले थे?
इसमें हमने कम से कम 300 के लगभग पौधे लगाए हैं, 300 साढ़े तीन सौ के लगभग पौधे लगाए हैं।
जी।
पौधे कुछ ख़राब भी हुए थे तो हम क्या करते थे, कुछ जब पौधे हम लेके आए ना तो तब कुछ पौधे हमने एक्स्ट्रा लेके आए, उनको हमने साइड में रख दिया, लगा दिया।
जी।
जब कोई पौधे ख़राब हो जाते तो उसकी जगह हमने उनको रिप्लेस कर दिया।
तो सर जैसा मैं एक और चीज़ यहाँ पर देख रहा हूँ कि आपके जो पौधे हैं ये बिल्कुल वेल मेंटेन्ड हैं, एक गोलाई में है, सेब बड़ी अच्छी है, फ्रूटिंग बड़ी शानदार ये करके दे रहे हैं, तो इसके पीछे का क्या रीज़न है?
जी। हाँ जी जी। सर इसके पीछे का कारण ये है कि हम इसकी हर साल कटिंग करते हैं। तो इसकी कटिंग करनी इसलिए ज़रूरी है कि अगर हम इसकी कटिंग नहीं करेंगे तो ये अनवांटेड तरीके से ऊपर फैलते जाएंगे, ये इधर ब्रांचेस बढ़ती जाएगी।
जी। जी।
तो हम जब इसकी कटिंग करते हैं तो इसके अंदर से नए ब्रांचेस निकलती है और जो नई ब्रांचेस निकलती है उनके ऊपर फल लगते हैं, इसलिए हम हर साल इनकी कटिंग करते हैं।
जी। मैं ये कह लूँ कि जैसे ये पुरानी ब्रांचेज हैं जिनके ऊपर फल आ चुका, वो एक तरीके से वेस्ट है, उसके ऊपर दोबारा से फल नहीं लगेगा।
जी जी। बेस्ट है। अब जैसे ये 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 मैं बात करता हूँ कि ये वाली फसल, अब ये ब्रांच है, इसके ऊपर कभी फल नहीं आएगा, ये भी इस पर भी फल नहीं आएगा।
जी। जी। जी।
अब ये ये ऐसा मुड़ कैसे क्यों गई है कि जब ये छोटा था तब हमने यहाँ से कटिंग कर दी थी तो ये इधर निकल गया, फिर हमने यहाँ से कटिंग कर दी तो ये इधर निकल गया।
जी। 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 जी।
ऐसे ऐसे ये पलट रहा है, लेकिन फल कहाँ आ रहा है? ये ये नई ब्रांच के ऊपर फल आता है।
जो नई ब्रांच है उसके ऊपर फल आता है। जी, मैं एक चीज़ और देख रहा हूँ सर, यहाँ पर आपका जो फ्रूट है उसका साइज़ भी बहुत वेल मेंटेन है।
हाँ
लगभग कितने वेट का अपने पास जो फ्रूट है वो लगभग आ जाता है?
सर, हमारे पास में अगर अच्छा फ्रूट अगर आप देखेंगे तो तो ढाई सौ से तीन सौ ग्राम तक का चला जाता है जी।
300 ग्राम तक का चला जाता है। जी
और ये डिपेंड करता है कि हम इसमें ये ब्रांचेस कितनी ले, ले रहे हैं।
जी जी
अगर ये ब्रांचेस हम कम लेते हैं, ये ब्रांचेस हम स्टार्टिंग में कटिंग करते समय कम लेते हैं, तो फिर ये फ्रूट की संख्या बढ़ जाती है, और फ्रूट की संख्या जब बढ़ जाती है तो उसका साइज छोटा होता है।
जी जी। तो मैं दर्शक भाइयों को अपने ये कह लूँ कि इसकी जो एक तरीके से देखभाल है या इसकी कटिंग है या पौधों में खाद वगैरह डालना है, पानी वगैरह डालना है, उसका भी थोड़ा सा किसान अगर ध्यान रखेगा तो साइज भी मेंटेन हो सकता है, प्लस फ्रूटिंग भी ज़्यादा देखने को मिलेगी।
जी जी जी। अभी क्या हो गया, नया चलन ऐसा चला है कि ज़्यादा बड़ा साइज़ भी लोग नहीं लेना पसंद कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अभी मीडियम साइज़ का और अच्छा पका हुआ जाम लेना पसंद कर रहे हैं।
पका हुआ जैसा मेरे हाथ में है दोस्तों, ये आप देख लो, ये एक मीडियम साइज में इसको कह लो।
हाँ, ये जैसा आपके हाथ में है, मीडियम साइज़ का है ये, और जैसा मैंने अभी दिखाया था वो मीडियम साइज़ का है, तो इसी साइज़ के अभी लोग पसंद कर रहे हैं।
जी जी जी। सर मैं अगर उत्पादन की बात कर लेता हूँ तो जैसे मैं एक ये पौधा पीछे देख रहा हूँ, प्लांट ये देख रहा हूँ, तो लगभग एक पौधे से कितना उत्पादन जो है वो निकल करके आ जाता है?
सर एक पौधे से सत्तर से अस्सी किलो तक उत्पादन निकल के आ जाता है, अस्सी किलो के आसपास उत्पादन निकल के आ जाता है, और ये बारह तेरह से लेके बीस रुपए किलो तक बिक जाता है, बिक जाता है।
80 किलो के आसपास। जी। मार्केट में चला जाता है, डिपेंड करता है सीज़न के ऊपर।
हाँ, सीज़न के ऊपर। जैसे कि आ, ये बगीचा हमने, हमारे पास पास में कोई फ्रूट मर्चेंट था, उससे हमने बात की, उसने आके हमारा पूरा बगीचा देखा और पूरा बगीचा उसने एक साथ बोल दिया कि हम आपको इतना पैसा दे देंगे, और हमको उसने तीन लाख रुपए में ये पूरा बगीचा उसने पूरा परचेस कर लिया, ले लिया।
जी जी। यानी कि रेंट पे आपसे ले लिया।
अब उसमें क्या करेगा वो, केवल आएगा, इसकी फसल लेगा और चला जाएगा, आएगा फसल लेगा चला जाएगा, बस
जी जी। आपको एक बार में उसने फुल पेमेंट कर दिया है, बाकी उसकी हेडक है वो किस तरीके से तोड़े, किस तरीके से क्या कुछ करे,
कर दिया। वो उसका ध्यान रखे नहीं रखे, कोई दूसरे खा रहे हैं नहीं खा रहे हैं, कोई जानवर नुकसान कर रहे हैं, ये सब वो, वो अपने उस पर देखेगा।
उसके ऊपर डिपेंडेंसी है।
हाँ
तो सर जैसा बात कर रहा हूँ, आपने कहा कि ये अपना जो बागीचा है लगभग एक एकड़ के आसपास का है, तो लगभग एक एकड़ बागीचे से किसान कितनी आय ले सकता है, कितनी इनकम कर सकता है
जी सर, अगर मैं बात करूँ, मैं मेरी बात करूँ तो मैं तीन लाख रुपए ले रहा हूँ अभी इस बगीचे से।
इस बागीचे से?
ये एक एकड़ के लगभग का बगीचा है और मुझे तीन लाख रुपए इसमें मिल रहे हैं।
जी जी। आपने सर एक बात और कही थी ऑफ कैमरा जब हम हम लोग बातचीत कर रहे थे कि मैं इसके अलावा और भी खेती करता हूँ, मैंने खेती को डिवाइड कर रखा है, तो उसके बारे में मेरे दर्शक भाइयों को थोड़ा सा बताइए ताकि जो कोई नॉर्मल किसान है वो अपनी खेती से एक अच्छी आय प्राप्त कर सके और अपने जीवन को खुशहाली के साथ में जी सके।
हाँ जी सर, मैंने जी मैं बिल्कुल बताना चाहूँगा, मैंने अपनी जो पूरी ज़मीन है उसको चार हिस्सों में बांट रखा है।
जी।
एक हिस्से में मैं पूरी बागवानी करता हूँ, और एक हिस्से में मैं कच्ची फसल करता हूँ, जैसे लहसुन हो गया, प्याज हो गया, ये करता हूँ, होती हैं।
जो अपने एरिया में बोई जाती है। जी।
और बाकी के जो दो हिस्से बचे हैं उसमें मैं अपने रेगुलर खेती करता हूँ और रेगुलर खेती में भी मैं नए नए बीज का उत्पादन देखता हूँ, नए नए बीज लगाने की कोशिश कर रहा हूँ, उसमें भी नए नए बीज लगाता हूँ।
नॉर्मल, उसमें भी नॉर्मल नहीं कर रहे आप कि जैसे रेगुलर नए नए बीज।
जैसे क्योंकि नए बीज की डिमांड अच्छी होती है, बीज कंपनियाँ खरीद लेती है, उनके उत्पादन भी बहुत अच्छे आते हैं, उनकी रोगों से लड़ने की क्षमता भी बहुत अच्छी होती है, तो वो भी मैं मतलब ट्राई करता रहता हूँ।
बिल्कुल। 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 यानी कि प्रोडक्शन के साथ साथ में उनकी जो रेट है वो भी अच्छा खासा आपको मिल जाता है।
अच्छा खासा मिल जाता है। जैसे मान लो अभी नॉर्मल में मैं मेरे सोयाबीन की बात करूँ तो सोयाबीन में नॉर्मल में अभी मंडी का भाव अगर मैं देखूँगा तो साढ़े चार से पाँच हज़ार रुपये का मंडी का भाव चल रहा है, लेकिन मैं अपनी सोयाबीन में सात हज़ार रुपये क्विंटल बेच,
बिल्कुल। यानी कि एक वो प्राइस गैप भी मिल जाता है आपको।
प्राइस गैप भी मिल जाता है। क्यों? मैं मैं डिफरेंट इसलिए कि मेरे पास सोयाबीन दूसरा है, मेरे पास बीज दूसरा है।
डिफरेंट करते हैं आप, डिफरेंट वैरायटी। बिल्कुल बिल्कुल।
अनुसंधान केंद्र से जो लोग बीज देते हैं, बीज कंपनी को देते हैं, बीज निगम को देते हैं, उनसे हम जुड़े रहते हैं, वो हमको बीज प्रोवाइड कर देते हैं, हम उसको मल्टीप्लाई करके उनको दे देते हैं।
जी। जी।
बहुत सारी बीज कंपनियां भी होती है जो हमको बीज देती हैं और हम उनको मल्टीप्लाई करके दे देते हैं।
जी।
तो ये काम भी हम करते हैं। तो हम उसमें भी जो 50% की जो हमारी खेती रेगुलर खेती है उसको भी हम इस तरीके से करते हैं कि कुछ नया फसल डिफरेंट करके चलते हैं।
जी। उसके अंदर भी कुछ डिफरेंट करके चल रहे हैं आप। नॉर्मल नहीं कि गेहूं डाल दिया, धान डाल दिया या आपने प्याज डाल दी उसको करे जा रहे हैं, उसके अंदर भी थोड़ा सा डिफरेंस दे करके आप चल रहे हैं।
हाँ, बस उसको करे जा रहे हैं ऐसा। हाँ, नहीं ऐसा नहीं करा, डिफरेंस देखे करते हैं।
जी।
और जैसे प्याज और लहसुन है, जैसे लहसुन का भाव इस साल कितना अच्छा हाई गया है, बहुत अच्छा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमने सोलह सत्रह हज़ार रुपये क्विंटल तक भी लहसुन बेची है।
क्या एक किसान भाई मेरा नॉर्मल किसान इस बागीचे की तरफ या बागवानी की तरफ देख सकता है, जा सकता है?
बिल्कुल एक नॉर्मल किसान आसानी से बगीचे की तरफ जा सकता है।
जी।
और मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है कि किसान भाई कम से कम 25% जगह में अपन किसी भी प्रकार की जो बागवानी आपके हिस्से में सूटेबल हो वो आप करिए और करना चाहिए।
बिल्कुल।
25% हिस्से में बागवानी करना चाहिए, वातावरण भी बढ़िया बना रहता है, शुद्ध बना रहता है और जो इनकम भी अच्छी बनी रहती है, खर्चा भी कम होता है और अगर प्राकृतिक कोई आपदा आती है तो उससे भी हम बच सकते हैं,
इनकम है वो भी अच्छी खासी होती है। जी। जी। बच सकते हैं। जी। यानी कि एक तरीके से किसान अपनी ज़िंदगी को खुशहाली से जी सकता है।
खुशहाली से जी सकता है।
जी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे साथ में एक जागरूक किसान भाई जुड़े हुए थे, जिन्होंने अपनी नॉर्मल खेती के साथ में कुछ अलग ट्राई किया, अलग करने की कोशिश की, जिससे कि अच्छा खासा आज मुनाफा भी ये कमा रहे हैं, साथ साथ अपनी जीवन शैली को या अपने जीवन को खुशहाली के साथ में जी भी रहे हैं। तो आप भी इसकी तरफ देख सकते हैं, यहाँ पर इसको जामफल बोला जाता है। आपके एरिए में इस फल को क्या बोला जाता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर राय दीजिएगा। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक सब्सक्राइब फॉलो कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, ताकि जो किसान भाई मेरा नॉर्मल खेती कर रहा है वो उससे हट करके कुछ कर पाए और एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा पाए और अपनी ज़िंदगी को खुशहाली के साथ में जी पाए। मैं मिलूंगा आपसे ऐसी ही किसी नई और शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए हृदय की गहराइयों से मुस्कुराहट के साथ प्रेमपूर्वक धन्यवाद।
नमस्कार।